हाँ बोले।
ध्यान में प्रवेश करने के लिए कई लोग नशे का उपयोग करते हैं, उसके क्या दुष्प्रभाव होते हैं और कई लोगों को बुद्धत्व का इल्यूजन जो हो गया है, तो उन सब भ्रमों से कैसे बचा जाए, कृपया मार्गदर्शन करें।
हम्म। चलिए, तो आप लोगों ने देखा भी योगी जी का एक प्रश्न है, और प्रश्न जो आया है वो वर्तमान में कुछ चीजों को देख के इनके प्रश्न उठे हैं। पहली बात तो यह है कि ध्यान के जगत में बहुत तरीके के भ्रम हैं। वो भ्रम क्या-क्या हैं और उन भ्रम के होने के नुकसान क्या-क्या साधक को होते हैं। फिर साथ-साथ बहुत से भ्रमों में एक भ्रम ये भी है कि नशे से कुछ यात्राएं की जा सकती हैं, ऐसा भी लोगों को लगता है, तो उस पर भी आज बात होगी। और जितने भी साधक हैं, जितने भी ध्यान जगत के साधक हैं, उन सबको ये बात जान लेनी चाहिए कि ध्यान अगर आपने गलत ढंग से किया, बिना किसी की गाइडेंस के किया, तो आपको पागलपन होने की पूरी संभावना है। और उसका जो कारण है, आज उसको मैं पूरा विस्तार से एक एक चीज उसको खोलूंगा। लाइव सेशन है तो मैं बता देना चाहता हूं, अगर कहीं किसी वजह से लाइव इसमें कट जाता है, नेट की प्रॉब्लम आती है, तो मैं उसको दोबारा रिपीट करूंगा, वो इसी में आगे आप देख सकते हैं। थोड़ा सा कुछ बातें सबको समझने योग्य है। पहली बात, ध्यान के जगत में सबसे बड़ी जो धारणा है हर ध्यानी के अंदर, वो है बुद्धत्व। बुद्धत्व है, बुद्धत्व की धारणा ही कहूंगा, क्योंकि जब तक किसी को बुद्धत्व का पता नहीं, जो भी है वो धारणा है, जो भी है वो बुद्धत्व की धारणा है। अब बुद्धत्व की धारणा ध्यानियों के अंदर जिस प्रकार से होती है, वो धारणा ही उनके भटकाव का सबसे बड़ा कारण या उनके पहुंचने का सबसे बड़ा कारण बनता है। मेरा हमेशा से मानना है कि बुद्धत्व के संबंध में जितनी कम जानकारियां दी जाएंगी, गुरु लोगों से मेरा आग्रह है कि बहुत ज्यादा अनुभवों की बातें ना करें। मैंने अपने जीवन में जब भी बातें की हैं, आप सब जानते हैं, बहुत हल्की हल्की की हैं। अनुभव क्या होते हैं, कैसे होते हैं, इस पे बातें नहीं की।
और जो यहाँ साथ रहते हैं मेरे, उनको पता है कि यहाँ बहुत कुछ होता रहता है जिसको मैं चर्चा के रूप में नहीं लाता। मैं यहाँ चर्चा के रूप में हल्की फुल्की बातें लाता हूँ, क्योंकि जो हल्की फुल्की बातों से राजी है वो एक दिन बुद्धत्व के लिए अधिकारी बनता है। लेकिन जो लोग बुद्धत्व की बड़ी बड़ी बातों को सुन लिए, एक तो सबसे बड़ी बुद्धत्व की बात ऐसी है जो बहुत लोगों के भ्रम में है, और वो है शक्ति। बुद्धत्व से कुछ लोग ऐसा मान बैठे हैं कि बुद्धत्व प्राप्त होने के बाद कोई शक्ति हाथ लग जाती है, जिस शक्ति के लगने के बाद हम जो चाहें कर सकते हैं। ये गलत है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि शक्ति आज मैं खोल रहा हूँ कि बुद्धत्व के पहले शक्ति हाथ लगती है। बुद्धत्व से पहले आपके हाथ में शक्ति लगती है जिससे आप कुछ खेल खेल सकते हैं। लेकिन बुद्धत्व के बाद शक्ति आपके हाथ में नहीं लगती, आप शक्ति के हाथ में होते हो। और परमात्मा की शक्ति करुणा ही है। उसने इस जगत में, इतने बड़े जगत का जो निर्माण किया वो करुणा है। आपसे पूछा नहीं कि आपके फेफड़ों को ऑक्सीजन चाहिए, उसने ऑक्सीजन दी। आपसे पूछा नहीं कि आपको प्यास लगेगी तो पानी दे दूँ, उसने दे दिया। वो उसकी करुणा है, वो तुम्हारे लिए हर तरीके के इंतजाम करता है। लेकिन उसके करुणा में करुणा ये भी है कि पानी मुँह में सीधे नहीं आता, आपको अपने हाथ पैरों से लेना पड़ेगा। तो बुद्धत्व से पहले एक शक्ति हाथ लगती है, जो शक्ति आपको बहुत कुछ करवा सकती है, आपसे बहुत कुछ करवा सकती है। लेकिन क्या ये शक्ति वास्तव में शक्ति होती है? आज इसको भी जान लो कि ये शक्ति है क्या। हम सबको पता है कि इस जगत में अब ऐसी खोजें हो चुकी हैं कि हमें पता है कि मानसिक तरंगें बहुत स्ट्रांग हो सकती हैं। मानसिक तरंगें इतनी स्ट्रांग हो सकती हैं कि हम किसी व्यक्ति को आदेश दे सकें और वो आदेश का पालन कर ले। मानसिक शक्तियाँ इतनी स्ट्रांग हो सकती है कि हम कुछ चाहें और वो होने लग जाए। लेकिन मानसिक शक्तियाँ सड़क चलते लोगों के हाथ तो नहीं लगती, बुद्धत्व के रास्ते पे चलने वाले के हाथ लगती हैं, तो क्यों लगती हैं? असल बात तो यह है कि बुद्धत्व है मन की मृत्यु। बुद्धत्व है आपके अंदर का जो मन है। मन क्या समझो, मन है पदार्थ। आपका शरीर एक पदार्थ है, आप पूरे मन हो। और पदार्थ की खूबी होती है कि वो अपने को बचाना चाहता है। और इसीलिए वैज्ञानिकों ने खोज की है कि दो चीजों के लिए मनुष्य किसी भी हद तक जा सकता है, अपने शरीर की रक्षा के लिए और अपने बच्चे की रक्षा के लिए। एक कमाल की बात है।
अपनी रक्षा के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और अपने बच्चे की रक्षा के लिए एक स्त्री शेर से भी लड़ सकती है। अपने बच्चे की रक्षा के लिए लोग आग में कूद जाते हैं। ये बच्चे की रक्षा क्यों? क्योंकि मन जो है पदार्थ आपका, वो आपसे जो निर्मित हुआ है पदार्थ, उसकी रक्षा करता है। इसका छोटा प्रारूप समझ सकते हो, आप लोग अपनी चीजों के लिए लड़ते हो, जो चीज खरीद लेते हो, पदार्थ पदार्थ को जो चीज ले लेता है उसके लिए लड़ता है, ये मेरा, ये तेरा, संपत्ति मेरी, वसीयत अब इसके नाम, अब इसके नाम। तो ये ये सब पदार्थ के तल पे चलने वाले खेल हैं, मैटर के चलने वाले खेल मन है। लेकिन जब धर्म के रास्ते पे कोई बढ़ता है और उसका सीधा टारगेट बुद्धत्व हो, सुन लिया किसी गुरु से, अभी उसे पता नहीं बुद्धत्व का, उसने सुन लिया, लेकिन जब वो इस रास्ते पे बढ़ता है तो इस रास्ते पे बढ़ता है तो एक तरफ मन को लगने लगता है कि वो मर रहा है, वह हल्का पड़ रहा है। तुम वस्त्रों की तरफ ध्यान नहीं देते, तुमसे कहा जाता है स्त्रियां त्यागो, तुमसे शादी विवाह छूटने लगता है, तुम्हें संसार की ग्रोथ छोड़ने लगते हो। ये सारी चीजें जब तुम छोड़ने लगते हो तो तुम्हारा मन धीरे धीरे तुम्हें समझ जाता है कि अब तुम करने क्या वाले हो। तो तुम्हारा मन जानता है अच्छी तरीके से कि तुम क्या हो और सोचते क्या हो, तुम्हारे मन को पता है तुम्हारे अंदर क्या है। तो उस कंडीशन में मन जो है वो तुम्हारी सारी शारीरिक शक्तियों को जगा देता है, शारीरिक शक्तियों को जगा देता है और तुम्हें एक भ्रम में डालता है कि तुम कुछ हो गए। वो देवत्व है। कहा जाता है ना कि बुद्ध जब एनलाइटेड हुए, ये घटना है, बड़ी प्यारी घटना है। इस घटना को जो नहीं समझेगा ना वो आध्यात्मिक नहीं हो सकता। इसलिए इस घटना को सदा समझो। बुद्ध की ये घटना सुन लो तुम लोग तो तुम्हें आगे की चीजों का पता लग जाएगा। बुद्ध के साथ घटना है कि बुद्ध को एनलाइटमेंट घटा, एनलाइटमेंट घटा तो देवता फूल चढ़ाने आए। देवता कौन? ताकत वाले देवता, जिनके पास ताकतें हैं। देवत्व के पास ताकतें होती। तो मनुष्य की कई स्थितियां हैं। मन में जो जीता है मनुष्य, जो अपने को साधता है वो साधक। साधक की स्थिति में कोई अगर ऊंचे पहुंच जाए तो वो देवत्व। देवत्व को जो क्रॉस कर जाता है, जो देवत्व को भी ठोकर मार देता है, जो शक्तियों को भी कहता है हमें नहीं चाहिए शक्तियां, शक्तियों का क्या करूंगा, धन शक्ति है, पूरी दुनिया धन के लिए पागल, ताकत शक्ति है, पूरी दुनिया ताकत के लिए पागल, नशा भी शक्ति है, इसीलिए लोग नशे के लिए भी पागल हैं।
तो ये सारी शक्तियों के लिए लोग पागल होते हैं। और ये शक्तियाँ करती क्या हैं? शक्तियाँ जितनी सामान्य शक्तियाँ हैं वो क्या करती हैं समझ लो। आप शराब पीते हो, आपके मन में किसी के लिए क्रोध है, आप कर नहीं पा रहे, शराब पी के क्रोध कर लेते हो। आपकी जो इंद्रियों की, दिमाग जो इंद्रियों को पकड़ के रखता है वो ढीला पड़ जाता है, वो हल्का हो जाता है। तो शराब में आदमी के अंदर से वो चीजें निकल आती हैं जो दबी हुई, मन बाहर आ जाता है। आ जाता है कि नहीं आ जाता? तुमने देखा कि कोई दौलतमंद हो, बहुत बड़ा अहंकारी हो, बहुत पैसे वाला, उसकी चाल में ऐंठ आ जाती है। लोग कहते नहीं दिखने लगा कि ऐंठ शरीर से प्रकट हो रहा है, मन प्रकट हो रहा है शरीर से। बड़ा अच्छा शब्द है, मन अब शरीर से प्रकट होने लगा तो उसमें अहंकार आ जाता है, उसमें उसमें घमंड आ जाता है। जितनी भी शक्तियाँ आपके पास, दौलत आ जाए, आपको पड़ोसी को मारना है, डरते नहीं हो, मार देते हो, शरीर में प्रकट हो गया। तो इस तरीके की शक्तियाँ हैं। धर्म भी एक शक्ति। धर्म की जब शक्ति आती है तो आदमी अपने आप को व्यक्त कर पाता है। मैं कह सकता हूँ मुझे धार्मिक शक्ति मिली तो मैं अपने को व्यक्त कर पाया, मुझे डर नहीं रहा मेरे अंदर क्या है, मैं स्पष्ट कह पाया। मैं जिसको प्रेम करता हूँ प्रेम कह पाया, जिससे क्रोध हुए वो क्रोध कह पाया। ये बात अलग है कि मेरे सलीके हैं कहने के। तो ये सब शक्तियों का खेल है। लेकिन इसमें कौन सी शक्ति आपको अच्छी लगती? किसी को पीट देने वाली शक्ति, किसी को नीचा दिखा देने वाली शक्ति, या आप सहज अभिव्यक्ति पे आ पाए ये शक्ति। तो धर्म की शक्ति सहज शक्ति। लेकिन पूरे जीवन में हम ताकतों को ही शक्ति मानते हैं। तो जब कोई इंसान ताकत को ही शक्ति मानता है, इस रास्ते पे चलता है, तो बीच में उसके मन की पूरी ताकत उसके मस्तिष्क से जुड़ के उसे कुछ ताकतें दे देती है, जिसमें मानसिक तरंगों का उपयोग होता है, जिसमें और तरीके के एक अस्तित्व को आदेश होते हैं, वो पूरे हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही पूरे हुए, तुम्हें आया घमंड, वैसे ही मन कहता है काम हो गया, मैंने इसकी टांग पकड़ के नीचे खींच लिया, निन्यानवे पे कांटा, अब नीचे आएगा चौदह पे, आओ बेटा नीचे। मन का काम हो जाता है, फिर तुम घंटा करते रहो। कोई एक जैसे किसी दिन कुछ सोचे और वो हो जाए, अगर अब तो मेरे हाथ शक्ति लग गई, तो मैं कहूँगा करके दिखा, अब दूसरा आदेश करके दिखा, चल मेरे सामने कर, नहीं कर सकता, नहीं हो पाएगा।
वो थोड़ी देर के लिए तुम्हारे साथ मन ने खेल लिया, तुम्हें ताकत दे दी, जानबूझ के नहीं कर पाओगे। या फिर कोई बुद्ध अचानक कभी किसी के प्रति आशीष से भर जाता है, रामकृष्ण कोई भर जाते हैं किसी नरेंद्र के लिए आशीर्वाद से, वो एक अलग घटना है। लेकिन वो भी हर एक के प्रति नहीं भर सकते, हर क्षण नहीं भर सकते, वो एक घटना ही घटेगी। तो इस तरीके का जो मन है वो तुम्हें ताकत देता है, शक्तियाँ देता है। फिर इन शक्तियों का बड़ा प्रचार है, क्योंकि जो लोग भी होते हैं फिर वो अपनी बातें करते हैं, मैंने एक दिन ऐसा किया, मैंने एक दिन वैसा किया, मैं भी कर सकता हूँ। सुनाओ आज कहानियाँ कि एक भंगी ने मेरे पैर पे झाड़ू मार दी थी, अगले दिन मर गया था। आज सुनाता हूँ, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, तुम्हें तमाशा बता रहा हूँ कि ये रियल में घटनाएँ हुई हैं, जाके पूछ लेना। मेरे पास धन की कमियाँ होती हैं, धन आ जाता है। मेरे पास मेरे जिन्होंने मुझे थाने में पुलिस वालों ने मुझे पीटा, वो मुझसे माफी मांगने आए। क्या क्या खेल बताऊँ, बहुत कुछ खेल कर सकता हूँ, बता सकता हूँ कि ये हुए, लेकिन क्या तमाशे की बात करनी। मेरा तमाशा तो एक ही है कि फटी जा रही है, मजा आ रहा है, वही तमाशा है। अंत में अल्टीमेट तमाशा, फटी जा रही, मजा आ रहा है। इससे बड़ी जगत में कोई ताकत नहीं है, क्योंकि तुम्हारी फट जाएगी तुम्हें मजा नहीं आएगा, और मेरी फटी जा रही है मजा आ रहा है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर धर्म जगत में शक्तियों की बात होनी है तो एक ही शक्ति की बात हो कि हे प्रभु मुझे ऐसा बना दे कि मुझसे कोई शिकायतें ना उठे। सुनिए ना ये प्रार्थना कि हे प्रभु अब शिकायतें ना उठें, मुझे इतना सामर्थ्य दे। ये वही तो है कि फटी जा रही मजा आ रहा, और क्या है इसके अतिरिक्त कुछ थोड़ी ना है। तो धर्म के रास्ते पे ऐसा होता है। लेकिन एक और प्रश्न जैसे इन्होंने पूछा कि कुछ लोग नशे को समझते हैं कि ध्यान का माध्यम बनाया जा सकता है। मैं आपको बता देना चाहता हूं, इस बात के लिए आगाह कर देना चाहता हूं, और कई बार कह चुका हूं इशारों इशारों में, मैं दो तरीके की बात कहता हूं। एक तो आप लोगों को कि आप जो करते हो वो कोई गलत नहीं है, इस बात के लिए मैं आपके सामने शराब के गिलास का फोटो भी डालता हूं, हुक्के का भी डालता हूं, हर तरीके के प्रदर्शन करता हूं। वो सिर्फ आपको कंफर्ट करने के लिए कि मैं आपके जैसा हूं, लेकिन इसका अर्थ नहीं है कि मैं तुम्हारी मक्कारियों को पूरी करने के लिए हूं। मैं तुम्हें एक शराब का गिलास दिखा के कह सकता हूं कि तुम मित्र, तुम जो पी रहे हो इसमें गिल्ट ना पालो, लेकिन अगर तुम मेरे पास आओगे और कहोगे अब शराब पिलाओ, तो ऐसी की तैसी तुम्हारी।
यहाँ तो मिलने वाली नहीं। और कई लोगों को ऐसा यहाँ पता है कि जो सोच के आए थे कि ये तो दारू वाली बात है, मिलती होगी और ये तो देता ही नहीं। ध्यान के रास्ते पे जो व्यक्ति चलते हैं, धर्म के रास्ते पे जो लोग चलते हैं, उन्हें नशे से होशियार हो जाना चाहिए। क्यों? आज वो भी बता देता हूं। सबसे बड़ा कारण है कि जब आप नशा करते हैं तो आपको इंद्रियों की पकड़ ढीली पड़ जाती, आपका मन, मन मतलब जो अंदर चल रहा वो ऊपर आ सकता है। ध्यान के जगत ने सबसे ज्यादा दुनिया को पागल लोग दिए, सबसे ज्यादा पागल दिए। धर्म के जगत से जो गलत तरीके के लोग भटकते हैं वो पागल ही हो जाते हैं। और अगर आपकी नजर में कोई ऐसे हो गए हों तो आप समझ जाओगे मेरी बात को, आप देखोगे। कई बार क्या होता है कि जब आपका मन अंदर जो है वो अंदर ना रह के ऊपर आ जाए तो आप पागल नजर आओगे। सपोज that, अब क्योंकि कुछ चीजें हैं जिन्हें हम असभ्यता मानते हैं, जैसे शराब पी के कोई गाली दे रहा है, हम कहते नहीं पागल हो गया देखो शराब पी के। अच्छा, कुछ चीजें हम सभ्यता मानते हैं, जैसे किसी व्यक्ति के अंदर सेक्स हो, लिंग खड़ा हो जाए, अब वो अलग बात है उसने सब कुछ इंतजाम कर रखा है, दिखे ना, लेकिन अगर शारीरिक रूप से लक्षण प्रकट हो जाए तो लोग कहेंगे देखो ये काम। उसी तरीके से आप सोचो कि आपके अंदर जितने प्रकार का मन है, अगर वो अभी बाहर आ जाए अभी, और मन तो है सबके अंदर है, मन से जो मुक्त हुआ वो नग्न हुआ। नग्न बड़ा परमेश्वर। नग्न हुआ का अर्थ है कि उसने अपने को प्रकट कर दिया, जो है जैसा, जैसे मैंने किया। लेकिन अगर आपके कंट्रोल में ना हो और आप उसको प्रकट कर दो, जैसे मैं जानता हूं मैं प्रकट कर रहा हूं, लेकिन एक व्यक्ति ना जाने और प्रकट हो जाए, जैसे अंदर चलता हूं, यार मुझे तो sakha के आश्रम में जाके अय्याशी करनी, अब वो यहां आएगा और उसको मुझे तो अय्याशी करनी, शरीर पे उसके आ जाएगा, ऐंठ आएगी, ऐसा कहा तुमने तो मुझसे कहा था, ऐसे आएगा। पागलपन है। किसी के अंदर यह है यार पता नहीं खाना कब मिलेगा, किस टाइम लगेगा, तो वो ऐसे प्रकट करेगा, खाना कब मिलेगा, खाना कब मिलेगा, कब मिलेगा खाना। ये ये पागलपन लगेगा नहीं लगेगा?
आप लोग खुद सोचो।
हाँ।
अब इसी में मन के अंदर अगर बहुत सारे तुम्हारे उलझाव हैं जो साधक के रहते हैं, मेरे पास कितने लोग आते हैं जिन्हें जिन्हें आश्रम चलाने की कलाएँ सीखनी है, जिन्हें योग निद्रा सीखनी है, धंधा होगा कुछ योग निद्रा से बड़ा, अरे फटके फरीदपुर पहुँच जाएगी, हो कहाँ, आओ तो सीखने। मैं तो साफ बात कह रहा हूँ, ये फुटबॉल अपनी गोद में रखो तो।
गोल जिससे हो जाए।
पहली बार में पूरा लिंग अंदर नहीं लेते, समय लगता है। तो ये बात सीखनी पड़ेगी। अभ्यास, प्रतीक्षा, एक लंबे समय तक आपको उस चीज के अनुभव से गुजरना पड़ता है, जिसमें भूलें भी होती, जिसमें ब्लीडिंग भी होती, जिसमें पेन भी होते हैं। जगत के जितने भी प्लेजर के कार्य हैं उनमें पेन है, जितने भी प्लेजर के कार्य हैं उसमें पेन है। और जिसको केवल आनंद चाहिए वो भूल जाए, वो भूल जाए कि ये मार्ग उसके लिए है। यहाँ तो जो मृत्यु से राजी है उसी को अमृत मिलता है, और जो अमृत के लिए आए हैं उनके हाथ में कुछ भी ना लगेगा, मृत्यु तो उनकी है ही, और तो कुछ हाथ लगना नहीं। तो जब भी कोई व्यक्ति नशा करता है और ध्यान में कूद जाता है नशे के साथ, या नशा कर करके या अंदर की मनोवृत्तियों के साथ ध्यान में कूदता है, मैंने कई बार कहा कि ध्यान की ऊर्जा हवन कुंड की तरह है। आप आँख बंद करके बैठे, जैसे ही आपने इंद्रियों को अतेंद्रिय बनाया, वैसे ही आपकी बाहर की तरफ निकलने वाली ताकत अंदर की तरफ जाती है और वो एक ऊर्जा तैयार करती है। और उस ऊर्जा में, हवन कुंड में आप क्या डालते हो उस पर डिपेंड करता है कि आपसे क्या फैलेगा। मैं बहुत बार कह चुका हूँ और फिर सावधान कर रहा हूँ, मनों के रोग जब तक हैं तब तक थेरेपियाँ ले लेना, लेकिन मनोरोग जब तक हैं तब तक ध्यान में मत उतरना। जो कराया जाता है जैसे ओशो डायनेमिक, ये सब चीजें बहुत छोटी थेरेपी वाली बातें हैं, मैं भी कराता हूँ थेरेपियां, थेरेपियां करो। ध्यान के लिए तैयारी होनी चाहिए, स्नान की तैयारी, अपने को साफ कर लेने की तैयारी।
जब स्वप्न में ओशो आए थे मेरे पास तो उन्होंने मुझसे एक ही चीज कही थी कि क्या तुम्हारे वस्त्र साफ हैं? तो मैंने कहा हाँ, ये, ये वाले तो साफ। बोले नहीं, देख लो अभी वस्त्रों में कोई गंदगी लगी हो तो उसको भी धो लो, उसके बाद तुम्हें मेरे साथ यात्रा करनी। वो उस समय मैंने बताया था कि उस समय मेरे अंदर एक ही चीज चल रहा था, एक भय चल रहा था कि मैं, मेरे ऊपर एक केस था और मैं जेल जाने से बच रहा था, और तो कोई जिंदगी में कोई चीजें नहीं रह गई थी, वो जेल जाने से बच रहा था। उसी वक्त मुझे लगा कि ये भय है, ये अभी रोग है, और मैंने जेल जाने को स्वीकार कर लिया। मैं जेल चला गया मुस्कुराते हुए, मुस्कुराते हुए नहीं, हाँ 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 मैं जेल आ रहा हूं, ऐसे वाला मुस्कुराना नहीं, स्वीकृति के साथ। स्वीकृति मुस्कान है, और उसका नतीजा आज आपके सामने बैठा हूं, बात करता हूं, आप सुनते हैं मुझे, मेरे दुश्मन भी मुझे सुनते हैं, कुछ तो है मुझमें, नहीं तो मोहल्ले के और लोगों को क्यों नहीं सुनते? अगर उन्हें सबको सुनने की आदत है तो फिर सबको क्यों नहीं सुनते? मुझमें कुछ है, कुछ छिदता है, तो उनके मनों को, किन्हीं को प्यारा लगता है तो उनकी चेतनाओं के अंदर वो आवाजें हैं, उन्हें लगता है इसके पास जाओ मैं भी निखर सकता हूं। बहुत से लोग कौतूहल में भाग आते हैं, ना इधर के ना उधर के, ना वो दुश्मन है ना वो प्रेमी है, वो यहां आके थोड़े बहुत पैसे दे जाते हैं, अपना ब्रेड बटर चल जाता है। बात ध्यान में तब प्रवेश करो जब तुम आनंदित हो। उसका कारण बता देता हूं। मेरे हाथ में मिर्चें हैं, थोड़ी सी मिर्चें दे दो। अगर इस मिर्च का मैं हाथ में रखे हूं, क्या इस मिर्च की धांसा या इसको मेरे नाक में ऐसे चढ़ेगी? नहीं, मुझे निकट लाके उसको चढ़ाना पड़ेगा, तब जाके धांसा लगेगा, या मुझे खानी पड़ेगी मुंह में जाके, तब जाके एकदम मिर्च अपना काम करेगी। लेकिन अग्नि जल रही हो, मैं मिर्च डाल दूं तो वो इतनी तीव्र हो जाएगी कि मेरे ना चाहते हुए भी मेरे अंदर घुस जाए। तो जो हम डालते हैं हवन कुंड में, वो हजार गुना होके फैल जाता है, हमारे अंदर ही फैल जाता है। तो कामुकता है तो ध्यान में मत उतरना कामुकता खत्म करने के लिए। तुम्हें जिन बाबाओं ने ऐसा बताया है कि ध्यान करने से कामुकता दूर होती, उन्होंने गलत बताया है। ध्यान में अगर कामुकता के भाव से बैठोगे तो खत्म नहीं होगा, बढ़ जाएगा। हां, कोई आनंदित होकर बैठ जाए तो कामुकता शांत हो जाती है, ये बिल्कुल अलग बात। लेकिन कामुकता समाप्त करने के लिए अगर बैठे तो कामुकता बढ़ेगी। अगर क्रोध समाप्त करने के लिए बैठे तो क्रोध बढ़ेगा। ये बात अलग है कि आनंदित होकर बैठ जाए तो क्रोध समाप्त हो सकता है।
लेकिन लोग लोग सोचते हैं कि जो मनोदशाएँ उनकी हैं उसी में ध्यान में उतर जाए। गलत है, बिल्कुल गलत है। जो भी व्यक्ति इस तरीके की चीज करेगा कि अपने रोगों के साथ ध्यान में बैठेगा, वो कई गुना अपने रोगों को बढ़ा देगा। तो फिर लोग कहते हैं फिर ध्यान तो कर ही नहीं सकते, फिर तो कैसे करें, कैसे करें ध्यान? मैं आपको पहले भी एक बार बताया हूं, आज फिर बता रहा हूं, क्योंकि आज इसी विषय पे है, सिर्फ साधकों के लिए है, सिर्फ ध्यानियों के लिए विषय है। तो मैं आपसे कह रहा हूं कि जब भी कोई ध्यान करो, जब भी कोई कहीं बैठो, कोई भी प्रयोग करो जिसको तुम धर्म जगत का प्रयोग कहते हो, तो कोशिश करो वजू करो, हाथ पैर मुंह धो लो, कम से कम नहा ना सकते हो पूरा कोई बात नहीं, हाथ पैर मुंह धो। एक काम तो शरीर के तल पे ये होना चाहिए, और दूसरा, दूसरा है कि कम से कम ध्यान में प्रवेश से पहले 10 मिनट तक आंखें बंद करके मुस्कान का प्रयोग करें। हल्के से मुस्काएं, शांत हों, मुस्कुराहट में कोई अच्छे लम्हों को याद करें, कुछ भी करें। और जब आपको लगे चित्त बिल्कुल निर्भर हो गया और एक आनंद की लहर उठ गई, तब प्रयोग में प्रवेश करें। तो उस आनंद के साथ आपका उसमें प्रवेश करना आपके आनंद को कई गुना बढ़ा देगा। अन्यथा पूरी संभावना है कि जिन चीजों से मुक्त होने तुम निकले हो वही चीजें तुम्हें गुलाम बना ले। ये बात बिल्कुल स्पष्ट है। परमात्मा को अपने घर में बुलाने से पहले तुम्हें अपने सब कमरों की सफाई कर लेनी चाहिए। काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार, इनसे ध्यान तुम्हें मुक्त नहीं कर सकता। इनसे जब मुक्त होगे तो ध्यान तुम्हें उपलब्ध हो सकता है। आंखें बंद करके बैठने को मैं ध्यान नहीं कहता, वो प्रयोग है। मैं जिस ध्यान की बात करता हूं उसमें समझ लो कि परमात्मा तुम्हें ध्यान रख रहा है, तुम्हारा ख्याल परमात्मा रख रहा, ये है ध्यान। असल में अगर कोई ध्यान है तो बस यही ध्यान है कि तुम्हारा परमात्मा ख्याल रखता है। वरना मेरे पास लोग आते हैं, मन की मक्कारियों के तहत वो कोई, कोई चाहता है, सोचता नशा करेंगे, बस मना कर दो नशे को, अभी अभी विरोध हो जाता है, अभी एकदम मेरा विरोध हो जाएगा। वो कहेंगे कि अरे स्वामी जी खुद तो करते हैं, मैं कहां करता हूं, मुझे किसने नाली में पड़े देखा, मुझे कहां तुमने देखा कि मैं, मैं शराब पी के और हुड़दंग काट रहा हूं। किसी ने देखा हो तो बोल दे, इतने बच्चे यहां रहते हैं, कभी किसी ने ऐसी हरकत भी देखी हो कि मैं शराब की मांग कर रहा हूं, आज मुझे पीनी है पीनी है, अरे लेके आओ, ये करो वो करो, मतलब ही नहीं। मैं जो भी जीवन में करता हूं उसका स्पष्ट वर्णन है और उसका मैं मालिक होके करता हूं।
हर चीज मालिक होके। मेरे सामने जगत की सबसे सौंदर्यवान स्त्री को खड़ा कर दो नग्न, मेरी चाह नहीं होगी तो उसको अपनी नग्नता पे पहली बार अफसोस होगा। मैं मालिक होके बात कर रहा हूं। अगर तुम मालिक हो, अगर तुम मालिक हो, अगर तुम्हें बेचैनियां नहीं आती तो निश्चित तुम, स्वागत है तुम्हारा, मैं तुम्हारे साथ बैठ के पीना पसंद करूंगा। मालिक मालिक के साथ बैठेगा, सम्राट सम्राट के साथ बैठेगा। मैं नपुंसकों के साथ नहीं बैठ सकता जिन्हें कोई भी कब्जा कर लेता है। फिर वो नपुंसक भले ही दारू पी के बड़े अच्छे अच्छे डायलॉग क्यों ना लिखते हो। जीवन देखो, मैं कहता हूं अगर आप बेचैन हैं तो आप अपने कारण हैं, किसी ने आपको बेचैन नहीं किया। समझदार बनिए। और अगर कोई व्यक्ति नशा जब करता है तो उस कंडीशन में उसकी इंद्रियां जो है वो ढीली पड़ जाती है। शराब पी के अनुभव एक ही होता है, इंद्रियां ढीली पड़ गई, पैर सही से चल नहीं पा रहे, जुबान सही से बोल नहीं पा रही, आंखें सही से देख नहीं पा रही, ये होता है। अब सोचो ऐसी स्थिति में तुमने ध्यान किया, तुमने ऐसे नशे की हालत में ध्यान किया, परिणाम क्या होगा? आपका मन जितना भी है वो एकदम निकल के बाहर आ जाएगा, बिल्कुल। और ऐसी स्थिति में एक साधक के अंदर कौन कौन सा मन दबा होता है, जरा सोचो। एक साधक के अंदर दबा होता है सिद्धियां प्राप्त करने का मन, एक साधक के अंदर दबा होता है गुरुडम, एक साधक के अंदर दबा होता है अगर वो शक्तियों की तरफ बढ़ रहा है तो उसके अंदर की अब तो मेरे हाथ सब लग जाएगा, अब मुझे ये उपलब्ध होगा, वो उपलब्ध होगा। साधक को बहुत तरीके की बुद्धत्व के संबंध में धारणाएं मस्तिष्क पे बैठी होती हैं कि जब बुद्धत्व हो जाएगा तो ऐसा होगा, जब बुद्धत्व हो जाएगा तो सब मुझे सुनेंगे। और आज के दौर में तो बुद्धत्व का पता नहीं लोगों को सूली लगती है, लोगों को पता नहीं जहर दिया जाता है। आज तो बुद्धत्व के हमारे सामने जो एग्जाम्पल्स हैं वो किसी के लिए सदगुरु हैं, किसी के लिए ओशो हैं, किसी के लिए और तरीके के गुरु हैं, और सारे गुरु मजे काट रहे, मलाई छांक रहे। अब अब लगेगा ना कि बुद्धत्व के बाद मलाई हाथ लगती है, लेकिन जरा इन्हीं गुरुओं को, तुम्हारे जो भी गुरु हैं जिन्होंने भी तुम्हें बुद्धत्व का ज्ञान दिया है, इनकी एक साधना काल की अवस्था पे भी तो जरा सुन लो। ओशो उफनती नदी में कूद रहे हैं, जरा एक बार कूद जाओ जाके। ओशो नंगे बाँस के झुरमटों में उल्टे दौड़ रहे हैं। दौड़ के देखो, उल्टे दौड़ने का मतलब समझते हो कि पीछे भी आँख होनी चाहिए। नहीं, बाँस के अगर एक भी तुम गांठ से टकरा गए ना शरीर का हिस्सा नग्न, तो उतना मांस का हिस्सा गायब हो जाएगा। चलो सदगुरु की बात कर लेते, वैसे तो मैं उसे कुछ मानता नहीं, लेकिन फिर भी चलो जो उसे मानते हैं वो जरा जंगलों में शेरों के पास बैठ जाएँ जाके। मैंने सुना है कि वो ऐसा कहते हैं, तो शेरों के पास बैठो, तूने चिड़ियाघर वाले शेरों के पास चले जाओ, लेकिन अंदर पिंजरे के अंदर बोलना चिड़ियाघर से, वो जो मालिक होते हैं चिड़ियाघर के, जो देखते हैं मालिक क्या वहाँ तो नौकरी होते हैं, उनसे बोलना बुद्धत्व प्राप्त करने आए हैं, हमारे गुरु ने कहा था अब शेर जंगल में तो मिलता नहीं, तो यहाँ जैसे बुद्ध जंगल में ध्यान करते थे तुम ध्यान कक्ष में कर लेते हो, तो उससे भी कह देना कि अब जंगल के शेर तो मिलेंगे नहीं, सदगुरु ने कहा शेर के साथ बैठते थे तो हम सोच रहे हैं पिंजरे में बंद कर दो मुझे दो तीन दिन के लिए, पता लग जाएगा। सांपों के साथ रहते थे, सांप गुजर जाते थे ऊपर से, कुछ कहते नहीं, चलो आओ यहाँ साधना करते हैं, मैं दो चार नाग छोड़ दूँगा तुम्हारे ऊपर, बैठे रहना। सोचो कि अगर तुम्हारे ऊपर से सांप गुजरे हो तुम कुछ भी ना करो, ये तभी कर सकते हो जब तुम्हारे अंदर सांप के प्रति भय नहीं। सांप एक कीड़े की भांति देखा, जैसे कई बार चींटे गुजर जाते, लेकिन सांप को अगर तुमने जहरीला मान लिया तो तुम्हारे अंदर की इंद्रियाँ उसके खिलाफ काम करेंगी, तुम विचलित होगे। कुत्ता भौंके आदमी ना चौंके, या तो बहरा होगा या गहरा होगा। तो उसी प्रकार तुम्हें यह देखना चाहिए कि एक व्यक्ति किस किस अवस्था से गुजरा। मेरे अतीत के अनुभवों के संबंध में मैंने बोले हैं अपने जीवन की घटनाएँ, थोड़ा सा जी के देखो। एक शहर में प्रेमियों के लिए मदद करके एक रेस्टोरेंट खोलो, पुलिस से टॉर्चर दो दो घंटे का झेलो, फिर भी सत्य पे अड़े रहो, परिवार को बिछड़ता देखो, बच्चों को छोड़ना देखो, बहुत कुछ है देखो, sakha हो जाना, हो जाओगे, ये मौज मिलेगी। पीछे तारे टिमटिमा रहे हैं, मैं बैठा हूं लेक्चर दे रहा हूं, तुम भी देना टिमटिमाते तारों में। लेकिन अगर तुमने ये सफाइयाँ नहीं की जो हमने पहले की, तो यही सारे तारे जो पीछे लगे टूट के गिर जाएँगे तुम्हारे सर पे।
ये टूट के गिर जाएँगे। सोचो क्या होगा। शौक लगा, शौक लगा, बाल खड़े हो जाएँगे, चोटी वोटी सब खुल जाएगी। मैं आपको हल्के फुल्के तरीके से भी एक बात कहना चाहता हूं कि साधक हो तो साधक बनो, साधना के कुछ नियम हैं, उन्हें पालन करो। संसारी हो तो संसारी बनो। अब तुम साधक और संसारी दोनों एक साथ कॉम्बो करते हो कि पांच दिन दुकान चलाई, बहुत बढ़िया से दुकान चलाई, अब थोड़े पैसे आ गए, अब एक शिविर तीन दिन का कराते हैं, दैट्स ऑल। साधना भी संसार भी, और ऐसे ही तुम कर रहे हो, ऐसे ही तो कर रहे हो। और ऐसे करके कितना पाए हो ये तुम जानते हो, तुम्हें कुछ भी किसी को बताने की जरूरत नहीं, तुम अपना मन हिम्मत करके बाहर ले आओ बस। फिर तुम भी मेरी तरह लोगों को बताओगे फट कुछ नहीं हुआ, हमारी तो फटके फरीदपुर पहुंच जाए। स्वामी जी कहते हैं फटी जा रही मजा आ रहा है, अपनी तो फट के फरीदपुर जा रही है। यही अंतर होगा। इसलिए मैं बार बार बात करता हूं, यहां बहुत से लोग आ जाते हैं, विकृत टाइप के लोग आ जाते हैं। आश्रमों में सबसे ज्यादा विकृतियां होती हैं, आपको पता है, क्योंकि ये अस्पताल है, यहां सभी मनोरोगी आएंगे। ऐसा मत समझना यहां बुद्ध पुरुष आएंगे कि यहां इतने सारे जो लोग बैठे हुए हैं सब बुद्ध पुरुष हैं। ये सब, सब ये समझ लो, सब एक जादू का चिराग ढूंढ रहे हैं, जिस दिन हाथ लगेगा उस दिन भाग जाएंगे आश्रम से। कुछ लोग आ जाते हैं, कुछ लोग आ जाते हैं ऐसे कि वो सोचते हैं sakha का देखें कैसे आश्रम चला रहे हैं, कुछ दिन रहे, फोकट के रहे, खाया पिया मौज किया, अच्छा ऐसे चलाते हैं, ओके हम भी चलाएंगे। फिर चलाते हैं, कितने दिन चलाते हैं आप सबको पता है, कितने दिन चलाते हैं। और इसीलिए मेरे जैसे गुरुओं को कुछ चालाकी करनी पड़ती है। तो मालूम है sakha परिवार एक चालाकी है, sakha परिवार एक चालाकी है। जितने भी लोग मुझे कॉपी करते हैं उन्हें sakha परिवार को भी कॉपी करना पड़ेगा। बनाओ। मेरे लिए ये चालाकी इन अर्थों में है कि मैं जगत के सामने एक सच्चे मैसेज को दे रहा हूं, और सच्चा मैसेज मुंहचोदी नहीं होता, केवल मुंह से नहीं बोला जाता। ये मैं अपने जीवन से बोल रहा हूं। और इसमें बड़े खतरे हैं, sakha परिवार ऐसे तो नहीं होता।
भयंकर।
दो तीन आश्रम तो मैं बर्बाद कर चुका हूं।
तो sakha परिवार बनाओ, कॉपी करो। ओशो ने तुम्हें कम्यून की बात कही थी, तुमने मानी नहीं, <laughs> तुमने आश्रम खोल लिए। मैं तुमसे कह रहा हूं सच्चा, और ये आखिरी बात कह रहा हूं और साफ कह देता हूं, ये सबसे बड़ी मक्कारी है अगर किसी का मन पकड़ लेगा तो। लेकिन इस मक्कारी का पालन कर लेने वाला ही एक दिन सत्य को उपलब्ध होगा। अगर वास्तव में मुझे फॉलो करते हो या वास्तव में तुम्हें बुद्धत्व का स्वाद चाहिए और पूरे दुनिया में गुरु बन के छाना है, तो मैं तुमसे कहता हूं एक बार sakha परिवार का ही निर्माण करो। अपने नाम से कर लो, कुत्ता परिवार रख लो, बाकी तुम समझदार हो, रख के देखो। और ये तुम्हें जो बनाएगा ना, वो तुम्हें कोई ध्यान नहीं बना सकता, वो तुम्हें कोई ज्ञान नहीं बता सकता। अभी मुझे पता है कुछ नए नए आश्रम खुलने वाले हैं अभी। अच्छा, मेरी चालाकी, मैंने उनके वीडियो रख रखे हैं, जो जो खोले मैं दिखाऊंगा कि देखो वीडियो में बैठे थे sakha के पास, सुन रहे थे, बोल रहे थे, देख रहे थे। और वो sakha परिवार के निर्माण की ओर अग्रसर हैं। उन्हें लगता है sakha परिवार का निर्माण वो भी करें। मेरे उन्हें आशीष हैं, भगवान तुम्हें इसमें सफल बनाए, क्योंकि अगर इसमें तुम सफल हो गए, वास्तव में तुमने इस, इसको खड़ा किया, तो निश्चित ही तुम वही संदेश दोगे जो मैं दे रहा हूं। और अगर इसमें तुम सफल नहीं हुए तो तुम्हारे दिमाग से धर्म जगत के सारे भ्रम गिर जाएंगे जो तुमने अभी तक सोच रखे। तो मैं ये बातें जो कही कि ध्यान को इतना उथला मत बनाओ, नहीं पागल हो जाते हैं लोग। सबसे पहले सफाई करो अपनी, सबसे पहले उन ताकतों से अपने को पीछा छुड़ाओ, धन की ताकतों से दूर हो, शराब की ताकतों से, नशे की ताकतों से दूर हो, अहंकार की ताकतों से दूर हो, समूह की ताकत से चार आदमी इकट्ठे करके ताकत बना लोगे, इससे दूर हो। सिंहों के नहीं लेहड़े, बुद्धों की नहीं जमात। जब ये बात कही गई थी तो यह था भीड़ से कोई ताकतवर नहीं होता, सिंह अकेला होता। जब कोई नहीं था मैं तब भी ऐसी गर्जना करता था, अकेले ऐसी गर्जना थी मेरी। आज है नहीं है, मैं किसी को नहीं मानता, मैं अकेले ही हूं। तो आप सबसे मैंने कुछ बातें कही, मुझे मालूम है अभी बहुत से प्रश्न हैं जो करने हैं, साधकों के लिए बहुत से प्रश्न जरूरी हैं, इन्हें मैं बस अब जल्द ही उठाऊंगा। और जैसे मैं एक पहले कह चुका हूं कि मैं रिटायरमेंट की तैयारी कर रहा हूं, तो ये इतनी जितनी बातें हैं ये मेरे निकट के लोग जिनके नाम आने वाले हैं उनको पकाने की तैयारी है। ये सब उनके पकने का तरीका है। हांडी चढ़ी हुई है, उनको हांडी में डाल दूंगा।
बन के आएंगे।
आज इतनी।
Audio Jungle.
Audio Jungle.